महावीर बजरंग बली की सुन लो गाथा ध्यान लगा, स्वर्ण मुकुट मन को मोहे है, कांधे मूज जनेऊ लगा, लाल तिलक मस्तक पे सोहे, गले पुष्पमाला लटका, हाथ वज्र और ध्वजा विराजे, भक्तों पे रहते हैं सहाय, पवन पुत्र अंजनी के लाला, केसरी नंदन भी कहलाए, श्री राम के दूत प्रभु जी, जिनकी महिमा न वर्णी जाए, शिव जी के ग्यारहवां रुद्र है, काल भी देखे तो डर जाए, एक समय की बात है भक्तों, हनुमत को रही भूख सताए, लाल फल समझे हैं सूर्य को। लाल फल समझे हैं सूर्य को, कभी देख छलांग लगाए, सूर्य देव को जाके पकड़े, दांतों तले लिए हैं दबाए, घोर अंधेरा छाया जग में, तीनों लोक गए घबराए, राहु इंद्र के पास में पहुंचा, सारी बात दिया बतलाए, क्रोधित इंद्र ने कपि के ऊपर दिया है अपना वज्र चलाए, कपि के मुंह पे वज्र लगा तो सूरज मुंह से बाहर आए, मूर्छित हो कपि गिरे धरा पे, मांझना रही चिल्लाए, वायुदेव भी आ पहुंचे हैं, पुत्र को सीने से है लगाए, रोने लगी है अंजना माता, वायुदेव भी क्रोध में आए, वायु ने बहना बंद कर दिया। वायु ने बहना बंद कर दिया, तीनों लोक गए घबराए, संकट में सभी प्राणी फंस गए, लगे कि सांस अभी रुक जाए, वायुदेव को क्रोधित देखे, देवता पवन के पास में आए, देवता वायुदेव से बोले, वायुदेव दो वायु बहाए, वरना प्राणी मर जाएंगे, इस सृष्टि का नाश हो जाए, आपके पुत्र को सभी देवता वर देने को गए हैं आए, वायु ने बहना शुरू किया है, तीनों लोक गए हर सा, ब्रह्मा ने वरदान दिया है। अस्त्र शस्त्र से छूना पाए, इंद्र देव वरदान दिए हैं। वज्र बीस पे विफल हो जाए, पुत्र तेरा बलशाली होगा। पुत्र तेरा बलशाली होगा, प्रभु राम का भक्त कहा है। बल बुद्धि विद्या वर देकर देवता स्वर्ग लोक में आए। हनुमान सुग्रीव के संग में श्रीमुख पर्वत गए हैं। दो वीर सुग्रीव ने देखे, डर के मारे गए घबरा। तीर धनुष दोनों के हाथ में रहे, पराक्रमी वीर दिखाए। डरा देख सुग्रीव को हनुमत धनुधारी के पास में आए। राम लखन से परिचय पूछे, राम प्रभु ने दिया बताए। चरण राम के पकड़े हनुमत, हनुमत को प्रभु गले लगा। राम लखन हनुमान मिले हैं, मिलके तीनों गए हरसा। कंधे बिठा के राम लखन को, कंधे बिठा के राम लखन को हनुमत सुग्रीव के पास में लाए। किए प्रभु सुग्रीव से मैत्री, बाली को दिए मार गिराए। बना दिया सुग्रीव को राजा। सभी सिया की खोज में आए, सागर तट पे सेना पहुंची। सागर बहुत ही चौड़ा दिखाए, आठ सौ मील सागर की चौड़ाई। कौन पार कर लंका जाए, एक ऋषि के श्राप के कारण। हनुमत बल थे गए भुला, रीछ सेनापति जामवंत ने दिया है बल को याद दिला। भीषण गर्जना की कपि ने जय श्री राम का नारा लगा। चरण से दबकर पर्वत कांपे, कपि ने दी है छलांग लगा। आकाश मार्ग से हनुमत बोले, आकाश मार्ग से हनुमत बोले, साथियों सुन लो ध्यान लगा, सीता जी की खोज करूंगा, दूंगा सारी शक्ति लगा। सीता जी अगर नहीं मिली तो रावण को पकड़ूंगा जाए, बांध के रावण को लाऊंगा, मुझको कोई रोक न पाए। पवन तने चले पवन वेग से, लगातार वो उड़ते जाए, बिना विराम किए कभी जा रहे, तनिक थकान न होने पाए। समुद्र देव ने मन में सोचा, इनको तू आराम कराए। समुद्र देव मैनाक से बोले, लो तुम अपना शिखर बढ़ाए, अपने शिखर पे हनुमान को थोड़ी देर तुम लो बैठा, हनुमान जी थक गए होंगे। हनुमान जी थक गए होंगे, इनको दो आराम कराए। समुद्र देव की बात को सुनकर मैनाक ने दिया है शिखर बढ़ाए। हनुमान जब पास आए तो मैनाक बोले शीश झुकाए, मेरे ऊपर विश्राम कीजिए। इसके बाद लंका को जाए। हनुमान मैनाक से बोले, बात को सुन लो ध्यान लगाए, जब तक प्रभु का कार्य न कर लूं मुझको तनिक भी चैन न आए। हनुमान आगे को बढ़े हैं, लेने परीक्षा सुरसा, सर्पों की जो माता लगती, राह को रोक खड़ी मुंह बार, रूप भयानक सुरसा बनाई। हनुमान के सन्मुख आए, सुरसा हनुमान से बोली। हनुमान से सुरसा बोले, तुमको मार जाऊंगी खाए, बड़ी जोर की भूख लगी है, आज मैं तुमको छोड़ू ना। हनुमान सुरसा से बोले, बात को सुन लो ध्यान लगा, राम कार्य कर लौट के आऊं, तब तुम लेना मुझको खाए। बहुत दिनों पे मिला है भोजन, बच के तू मुझसे ना जाए, अपनी भूख मैं शांत करूंगी, फंसू न तेरी बात में आए। खुश हो करके आज देवता भोजन मुझको है दिलवा, छोड़ूंगी ना तुमको बंदर, बंदर मेरे मन को भाए। हनुमान सुरसा से बोले, मुझको लो आहार बनाए। क्रोध में आकर हनुमान जी।
क्रोध में आकर हनुमान जी लिए हैं अपने तन को बढ़ा। सुरसा ने तब सोलह योजन अपने मुंह को दिया बढ़ा। सोलह योजन का मुंह देखे पुनः कपि तन लिया बढ़ा। बत्तीस योजन का तन कीना, चौसठ योजन सुरसा फैला। जैसे सुरसा बदन बढ़ाई तासुद गुण कपि रूप दिखा। सो योजन जब आन्हन कीना, मसक समान कपि रूप बना। चौड़ी मुंह के अंदर घुसकर शीघ्र ही हनुमत बाहर आए। सुरसा अपने रूप को बदली, अति सुंदर वो रही दिखा। सुरसा बोली हनुमान से, हे हनुमान यहाँ से जाए, कारज मेरा पूरा हो गया। कारज मेरा पूरा हो गया, देवों ने है मुझे बैठा, तेरी परीक्षा लेने आई। परीक्षा में तू सफल हुआ, तुझसे कोई जीत न सकता, इसमें कोई शंका ना, तीनों लोक में कोई नहीं जो तेरे सन्मुख आ टकरा। राम कार्य को पूर्ण करोगे, मेरी वाणी सत्य हो जाए, आशीर्वाद दे सुरसा चली है। कपि चरण में शीश झुका, हर्षित हुए हनुमान चले हैं। जिसका बल था ए न था, श्री राम का लगा किनारा। नील गगन में उड़ते जाए, कपि पार कर गए समुंदर। सुंदर लंका रही दिखाए, हनुमान जी लंका देखे। हनुमान जी लंका देखे, देखे के कपि का मन हर्षाए। बड़ी ही सुंदर लंका नगरी, सुंदर वृक्ष है रहे दिखा, सुंदर सुंदर फूल खिले हैं। भंवरे रहे गुंजार लगा, शीतल मंद सुगंधित वायु। बहती महक बिखरती जाए, मन को मोहने वाली छटाती। चार चाप पर कती लगाए, हनुमान जी लंका के। मन में योजना रहे बना, कैसे जाऊं लंका के अंदर। हनुमत सोच रहे थे उपाय, दिन में जाना ठीक नहीं है। रात्रि में जब सब सो जाए, सूक्ष्म रूप धारण करके मैं जाऊंगा लंका में समा। दूर से दुर्गम दुर्ग लगता है, दूर से दुर्गम दुर्ग लगता है, बहुत से पहरे रहे दिखाए। सोचत सोचत रात हो गई, छोटा रूप लिए है बनाए, मन में नाम श्री राम का लेके। कपि लंका में गए समा, चारों ओर भयानक पहरा। चिड़िया भी पर मार न पाए, राक्षसों के संग राक्षसी। चारों तरफ से पहरा लगा, सुंदर ही सुंदर नगर बसा था। जो देखे देखत रह जाए, सड़क चौराहे सारे सुंदर। चारों तरफ समुद्र दिखाए, शुद्ध सोने की बनी थी नगरी। जला से जगह जगह दिखलाए, जलाशय में सोने की सीढ़ियां। जलाशय की शोभा को बढ़ाए, सावधानी से हनुमान जी। चुपके चुपके हनुमान जी दृश्य देखते बढ़ते जाए, पहरेदार लंका की लंकनी, जिससे आंखें न धोखा खाए। रावण की बहना लगती थी, जिससे कोई बच ना पाए। परछाइयां भी नजर आए तो खींच शिकार को जाती खाए। मुख्य राक्षसनी लंका की थी, जिससे कोई पार न पाए। सबसे मुख्य जो था दरवाजा, उस पे ही वो पहरा लगा। छिपकर भी कोई जा नहीं सकता, बिना आज्ञा के कोई न जाए। बहुत ही चौकन्ना रहती थी, अति भयानक रूप बना, जो देखे उसको डर जाए। डर डर के मूर्छित हो जाए, हनुमान जी बढ़ रहे आगे।
हनुमान जी बढ़ रहे आगे, लंकिनी से रह टकराए, लंकिनी ने पहचान लिया है। हनुमान को रही डराए, कौन हो योद्धा शीघ्र बतलाओ, चोरों की तरह क्यों छिपके जाए, क्या तुमको ये पता नहीं है। चोरों को लेती आहार बना, इससे पहले कि तुझको खा जाऊं। दे तू अपना रहस्य बता, क्यों तू चोरों की तरह है घुसता, कौन है तू और कहां से आ, नर बानर का निस दिन भक्षण कर लेती हूँ, भूख मिटा बिना खून पिए नहीं रहती। लंकिनी मेरा नाम कहा है, हनुमान जी मन में सोचे, यदि शोर लंकिनी मचाए, सभी राक्षस होकर इकट्ठे। सभी राक्षस होकर इकट्ठे जाएंगे मेरे पास में आ, सीता माँ को खोज न पाऊं। बात जो सबको पता लग जाए, मैं बेहोश कर दूं लंकिनी को। दूजा नहीं है कोई उपाय, मूर्छित कर आगे बढ़ जाऊं। हनुमान के मन में आए, ऐसा सोच के हनुमान जी गए लंकिनी के पास में आए, बाएं हाथ से बजरंगी ने किया प्रहार लंकिनी पे जाए, मुंह से खून बहने लगा है। गिरी धरा पे मूर्छा खा, शीघ्र ही उठ के खड़ी हो गई। हनुमत से रही बात बता, मैंने तुम्हें पहचान लिया है। रामदूत हनुमत कहलाए, मुझसे ब्रह्मा जी ने कहा था। मुझसे ब्रह्मा जी ने कहा था, त्रेता युग में एक बानर आए, सीता जी की खोज करेगा, मुष्टि का देगा तुझ पे चला, उसके प्रहार से मूर्छित होगी। समझो लंका बच नहीं पाए, जब ऐसा हो तब तुम समझना। रावण भी अब मारा जाए, परम सौभाग्य है मेरा हनुमत। तेरा दर्शन गई मैं पा, निर्भय होके प्रवेश करो तुम। तुमको अब कोई रोक न पाए, हनुमान प्रवेश किए हैं। रहे सिया का पता लगा, छान मारे हैं कोना कोना। सीता को कहीं देख न पाए, मंदोदरी को देखे हनुमत। सुंदर रूप दिया भरमाए, सोचे यही हो शायद सीता। सोचे शायद यही हो सीता, मंदोदरी रही मुस्कान, ये तो सीता हो नहीं सकती। उनके समझ में गया है बहुत दुखी होगी सीता माता। ये नारी तो रही मुस्कान, दुखी नारी कभी हंस नहीं सकती। गई हनुमत के समझ में आए, खोज करते हुए आगे बढ़ गए। बीती रात भोर हो जाए, राम नाम हनुमान सुने हैं। हुए अचंभित कौन है आए, नीचे नीचे चर निकट निवासा। यहाँ कहाँ से सज्जन आए, राम के भक्त के पास में पहुंचे। देखे विभीषण को मुस्काए, विभीषण से हनुमान जी पूछे। विभीषण ने दिया बतलाए, अशोक वाटिका में तुम जाओ। अशोक वाटिका में तुम जाओ, वहीं तुमको सीता मिल जाए। अशोक वाटिका में जा पहुंचे, वृक्ष पे हनुमत आसन लगाए, सबसे छुप कर वहां पे बैठे। किसी को भी ना पता चल पाए, सीता जी को देख रहे हैं। सीता को देख नैन भरा, काटा हुआ शरीर है सुक्के, सिर के बाल जटा सी दिखाए, राम नाम का जाप कर रही। आंख से आंसू रही बहाए, शोक से भरी अशोक से कहती, कहीं से तुम अग्नि दो लाए, मैं जलकर भस्म हो जाऊं। जीने की अब इच्छा ना, सीता जी को देख के हनुमत चुपके से दी अंगूठी गिराए, अंगूठी को समझी अंगीठी। अंगूठी को समझी अंगीठी, सीता मन ही मन हर्षाए, गौर से जब देखी अंगूठी, श्री राम लिखा दिखला, श्री राम जिस धारण करते। देख अचंभित रही दिखाए, देख के मन में सीता सोची, माया से ना बनाया जाए। वृक्ष से उतरे हनुमान जी, सीता माँ के पास में आए। सीता माँ के पास में आके रहे अपना परिचय बतला। रामदूत मैं मात जानकी, मेरा नाम हनुमान कहा, सत्य वचन कहता हूँ आपसे। प्रभु राम की शपथ को खाए, मैं ही मुद्रिका को लाया हूँ। आपकी गोद में दिया गिरा, राम नाम का दास हूँ मैं तो। श्री राम का दास हूँ मैं तो। सीता जी को रहे समझा, सीता बोली हनुमान से, बात को सुन लो ध्यान लगा, नर बानर की संगत कैसी, मुझको पहले तो समझा, कैसे संगत हुई प्रभु से। हनुमत सारी बात बता, सीता को विश्वास हो गया। प्रीत कहो कछु वर्णन न जाए, पुलकित हो गए हनुमान जी। चरण पकड़ के आंसू बहा, सीता माँ हनुमान से बोली, राम लखन का हाल बता, याद भी करते हैं कि नहीं वो। कह के नैनन नीर बहा, सर्व समर्थ होते मुझे भूले, उनकी चिंता रही सता। सीता माँ के वचनों को सुन के। सीता माँ के वचनों को सुन के हनुमान बोले, शीश नवाए, मेरे प्रभु मुझसे बोले हैं, किसको दर्द अपना दिखला, सीता बिन कोई दर्द न समझे। सीता नहीं मेरे पास में, हाँ प्रेमी मन की प्रीत को जाने। इससे आगे कुछ कह नहीं पाए, सीता जी हनुमान से बोली, कद में तुम बड़े छोटे दिखाए, कैसे लड़े राक्षस से बंदर, मुझको तो कुछ समझ ना आए। सीता माँ की बात सुने हैं, हनुमत लिए आकार बढ़ाए, बड़ा विशाल रूप दिखलाया। सीता जी को विश्वास दिलाए, अष्ट सिद्धि नौ निधि के दाता, माँ से आशीर्वाद वो पाए, भूख लगी हनुमान जी को दो।
भूख लगी हनुमान जी को तो सीता माँ से रहे बता, दो आदेश माँ फल को खाके लूं मैं अपनी भूख मिटा। सीता जी ने आदेश दिया है, हनुमान निर्भय हो आए, फल खाए तरु तोरन लागे। दिए भारी उत्पात मचा, लगे उखाड़ के पेड़ फेंकने। देख के बहुत से राक्षस आए, हनुमान राक्षस को मारे। पास रावण के राक्षस आए, जाके रावण से बोले हैं, एक बंदर जो फल को खाए अशोक वाटिका में आया है। दिया भीषण उत्पात मचा, पेड़ उखाड़ के मार रहा है। बहुतों को मार दिया गिरा, रावण ने जब बात सुनी है। रावण ने जब बात सुनी है, अक्षय कुमार को दिया पिठाए, अपने संग में सेना लेकर अक्षय कुमार गया है आए। अक्षय कुमार को देखे हनुमान, क्रोध के मारे बदन थराए, अक्षय कुमार को मार दिए हैं। यमपुरी को दिए बैठाए, अक्षय कुमार की मौत सुना है। रावण गया क्रोध में आए, मेघनाथ को रण में भेजा। बोला सुन लो ध्यान लगा, उस बंदर को बांध के लाओ, अपने हाथों दूंगा सजा, उसको अपने हाथ से मारूं, तभी क्रोध मेरा शांत हो पाए। इंद्रजीत तब रण में आए, रह बलशाली वीर दिखाए, हनुमान देखे मेघनाथ को। हनुमान देखे मेघनाथ को, जो कि इंद्रजीत कहलाए, उसके साथ में बहुत से योद्धा। देख के हनुमत क्रोध में आए, योद्धाओं को लगे मारने। पेड़ उखाड़ के रहे चला, घोड़े सहित सारथी मारे। रथ को धूल में दिए मिला, मेघनाथ के छाती पे मुक्का हनुमान ने दिया चला, मूर्छित होके गिरा धरा पे। सारी सेना रही चिल्ला, सुनते शोर बेहोशी टूटी। मेघनाथ को गुस्सा, भीषण गर्जना की वीर ने दिया है वो ब्रह्मशस्त्र चला, हनुमान को बांध दिया है। दिया रावण के पास मिला, बीस भुजा दस सिर का रावण। बीस भुजा दस सिर का रावण, जिसको देख के कल डर जाए। रावण पूछा कौन है बंदर, अपना परिचय दो बतला। श्री राम का दूत हूँ मैं तो, मेरा नाम हनुमान कहा। राम प्रभु जगत के स्वामी, जिसकी पत्नी चुरा के तुलाए, वापस कर दो सीता माँ को, नहीं तो लंका बच नहीं पाए, तू भी ना बचने पाएगा, कुल सहित तू नष्ट हो जाए। हनुमान की बातें सुन के गया क्रोध में रावण आए, बद कर डालो इस बंदर का। रावण ने आदेश सुना, बहुत से राक्षस मारने दौड़े, तभी विभीषण बीच में आए, रावण से भी विभीषण बोले। रावण से भी विभीषण बोले, बात को सुनिए ध्यान लगाए, नीति विरोध न दूत मारिए। बोले विभीषण सिर नवाए, विभीषण की बात को सुन के रावण फिर आदेश सुनाए। कपि की ममता पूछ में होती, पूछ में ही दो आग लगा, पूछ बढ़ाए हनुमान जी। राक्षस कपड़े लपेटते जाए, कपड़ा लपेटे राक्षस गणों ने दिया पूछ में आग लगा, उल्टी पलटी कभी लंका जा रे। भीषण गर्जना रहे लगा, लंका में हाहाकार मच गया। विभीषण की दी कुटिया बचा, लंका दहन हनुमान जी करके। सीता माँ के पास में आए, बोले माँ मैं अब जाऊंगा। बोले माँ मैं अब जाऊंगा, मांगे विदा कब शीश नवा।
चूड़ामणि उतार के माने कपि के हाथ में दिया थमा, हर्षित ले हनुमान चले हैं। भीषण गर्जना रहे लगाए, पल में समुंदर पार किए हैं। पास गए सेना के आए, चूड़ामणि दिए राम प्रभु को। माँ का संदेश दिया बताए, राम प्रभु हनुमान को देखे। अपने गले से लिए लगाए, कथा लिखे हैं संजय तिवारी। स्मिता ने दी है सुना, कैलाश जी ने रिकॉर्ड किए हैं।